कहीं ना कहीं इसके चपेट में पूरा जो परिवार है सकता है। लेकिन कल अम्बा प्रसाद ने जिस बात का जिक्र किया था, उनका कहना था कि बीजेपी की ओर से उन्हें ऑफर मिला था, लेकिन जब उन्होंने ठुकराया, रिजेक्ट किया, तब इस तरीके की कार्रवाई जो है वो देखने को मिल रही है। उनका कहना है कि राजनीतिक कारणों की वजह से उनके आवास में ईडी की छापेमारी हो रही है। साथ ही उनका यही कहना था कि हाल ही के दिनों में उन्हें एक बार फिर से बीजेपी की ओर से दबाव मिले थे कि चतरा लोकसभा सीट से वो लड़े और उन्होंने कहा कि मैंने रिजेक्ट किया, जिस वजह से इस तरीके की बात जो है वो सामने आ रही है। तो कह सकते हैं कि उन्होंने बीजेपी पर जमकर हमला बोला था और उनका कहना था कि बीजेपी के कई लोग चाहते हैं कि मैं बीजेपी ज्वाइन करूं, वहां से ऑफर भी मिले थे लेकिन मैंने रिजेक्ट किया। इसके साथ ही जिस तरीके से अम्बा प्रसाद का कहना था, या फिर कह सकते हैं कि कांग्रेस की ओर से यही कहा जा रहा था, सूत्रों के हवाले से यही जानकारी मिल रही थी कि शायद अम्बा प्रसाद को हजारीबाग से टिकट मिल सकता है। तो अम्बा प्रसाद का कहना है कि सभी लोगों को पता था, पूरे क्षेत्र के लोगों को पता था कि मैं हजारीबाग से चुनाव लड़ूंगी और ऐसे में क्षेत्र के लोग भी कह रहे, जैसा अम्बा प्रसाद ने कहा है कि क्षेत्र के लोगों का कहना है कि अम्बा प्रसाद का नाम सामने आ रहा था, जिस वजह से यहाँ पर ईडी की जो दबिश है वो देखने को मिल रही है। आप कह सकते हैं कि अम्बा प्रसाद की मुश्किलें बढ़ सकती है। इसके साथ ही देखिए सुमित कुमार का भी नाम सामने आ रहा है जो अम्बा प्रसाद के भाई है, और ऐसे में उनका नाम इसलिए सामने आ रहा है क्योंकि ट्रांसफर पोस्टिंग का भी जिक्र जो है यहाँ पर होता हुआ नजर आ रहा है। इसके साथ ही जमीन घोटाला का भी नाम सामने आ रहा है। आपने कल देखा होगा कि बीजेपी की ओर से एक प्रेस वार्ता रखी गई थी, एक वीडियो रिलीज की गई और ये बताने और ये समझाने की कोशिश की गई कि किस तरीके से उनके क्षेत्र में जबरन जमीन पर कब्जा किया जाता था और इसके साथ ही कई आरोप जो है वो भारतीय जनता पार्टी ने अम्बा प्रसाद पर लगाया। इसके साथ ही हम भारतीय जनता पार्टी ने अम्बा प्रसाद से दो दिनों का आ, आ, वक्त मांगा है और ये कहा है कि दो दिनों के अंदर आप स्पष्ट कीजिए कि आखिर बीजेपी का अगर आपको दबाव मिल रहा था तो कौन आपको दबाव दे रहा था। तो कह सकते हैं कि आने वाले समय में अगर ऐसा ईडी को लगे कि सुमित कुमार यानी कि अम्बा प्रसाद के भाई को बुलाना है और उनसे पूछताछ करनी है, तो सिर्फ सुमित कुमार की मुश्किलें नहीं बढ़ेगी बल्कि अम्बा प्रसाद के साथ साथ उनके पिताजी योगेंद्र साव की भी मुश्किलें जो है वो बढ़ती हुई नजर आएगी। और ऐसे में देखने वाली बात होगी कि जिस तरीके से दस्तावेज को खंगालने की कोशिश की गई है, लगभग दो दिनों तक हजारीबाग वाले आवास में ईडी के अधिकारी जो है वो मौजूद थे, तमाम चीजों को देखने की कोशिश कर रहे थे, एक एक जो कागजात घर में पड़े थे वो कागजात को ईडी के अधिकारी अपने साथ लेकर गए हैं और ऐसे में माना जा रहा है कि सुमित कुमार की जो संलिप्तता है उसमें है। तो कह सकते हैं कि आने वाले समय में अगर ईडी को ऐसा लगे कि सुमित कुमार से पूछना चाहिए तो जरूर सुमित कुमार को समन जारी किया जाएगा और उसके बाद चीजें जो है और स्पष्ट होगी कि आखिर किस तरीके से अम्बा प्रसाद का नाम जो है वो सामने आ रहा है, उनके पूरे परिवार का नाम सामने आ रहा है और देखने वाली बात होगी कि आखिर इस पूरे सिचुएशन को अम्बा प्रसाद किस तरीके से टैकल करेगी। जी।
चलिए करिश्मा, बने रहिए हमारे साथ। तो अब अम्बा प्रसाद के लिए मुश्किलें बढ़ रही हैं इस छापेमारी के बाद, क्योंकि ऐसी जानकारी मिल रही है कि ईडी के हाथ कई दस्तावेज लगे हैं जिसमें अम्बा प्रसाद के भाई का सीधे कनेक्शन अवैध खनन से जुड़ता हुआ नजर आ रहा है। और अगर ऐसा होता है तो ईडी की टीम जल्द ही पूछताछ के लिए अम्बा प्रसाद के भाई को बुला सकती है या फिर उसे गिरफ्तार भी किया जा सकता है।
बहरहाल करिश्मा हमारे साथ जुड़ी हुई, अगली खबर पर उनसे चर्चा करेंगे और वो खबर है कि आखिर रांची का किंग कौन होगा। भाजपा रांची लोकसभा सीट को लेकर पूरी तैयारी के साथ आगे बढ़ रही है, लेकिन विपक्षी गठबंधन के पास रांची लोकसभा सीट को लेकर घोषणा नहीं अब तक की गई है। झारखंड के किसी भी सीट पर घोषणा नहीं की गई है, लेकिन रांची लोकसभा सीट अगर कांग्रेस के खाते में जाती है तो बीजेपी के संजय सेठ से मुकाबला के लिए क्या सुबोधकांत सहाय विपक्षी गठबंधन के प्रत्याशी हो सकते हैं। लेकिन एक और सूचना दबे जुबान भी सामने आई है और वो है रामटहल चौधरी का नाम। इनका भी नाम विपक्षी गठबंधन के प्रत्याशी के तौर पर सामने आ रहा है। जिन तीन नामों की सूची रांची लोकसभा सीट के लिए झारखंड कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर के साथ दिल्ली भेजी गई है, उसमें इन दोनों नेताओं का नाम है। अब देखना दिलचस्प होगा कि केंद्रीय कांग्रेस किसके नाम पर मुहर लगाती है। कांग्रेस की झारखंड इकाई जहां सुबोधकांत सहाय के साथ खड़ी दिख रही है, वहीं केंद्रीय नेतृत्व सुबोधकांत सहाय के पिछले लोकसभा के प्रदर्शन को आधार बनाकर रांची लोकसभा सीट से प्रत्याशी की घोषणा करने से पहले इस बात पर गंभीरता से चर्चा करना चाहता है। और ये भी जानकारी है कि शायद केंद्रीय नेतृत्व की सोच से सुबोधकांत सहाय भी अवगत हैं और इसी बात को लेकर वो पार्टी से नाराज भी चल रहे हैं। इस बात को लेकर झारखंड प्रदेश अध्यक्ष से जब मीडिया ने सवाल किया तो उन्होंने ऐसी किसी भी बात से इनकार किया और कहा कि सीटों को लेकर एक दो दिनों में स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। करिश्मा, संजय सेठ के मुकाबले विपक्ष के चेहरा क्या सुबोधकांत होंगे? दबी जुबान से रामटहल चौधरी का भी नाम आ रहा है और किसी तीसरे का भी नाम आ रहा है, तो क्या वो तीसरा कौन हो सकता है? क्या सुबोधकांत के प्रदर्शन को देखते हुए केंद्रीय नेतृत्व तो विचार कर रहा है उनके नाम पर?
जी देखिए, जब से लोकसभा चुनाव का बिगुल बजा है तब से ये कह सकते हैं कि कई लोगों का नाम जो है वो सामने आ रहा है। अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करेंगे तो जब से भारतीय जनता पार्टी ने ग्यारह लोकसभा क्षेत्रों में उम्मीदवारों की घोषणा की है तब से कहीं ना कहीं दबाव जो है वो इंडी गठबंधन में देखने को मिल रहा है। उनका यही कहना है कि शनिवार से पहले प्रत्याशियों की नाम की घोषणा जो है वो इंडी गठबंधन कर देगी, क्योंकि अब सीट शेयरिंग को लेकर चर्चाएं हो गई है और यही भी खबरें सामने आ रही है कि इस बार सात सीटों पर कांग्रेस जो है वो चुनाव लड़ेगी। इसके साथ ही झारखंड मुक्ति मोर्चा की बात करेंगे तो पांच सीटों पर झारखंड मुक्ति मोर्चा चुनाव लड़ेगा और झारखंड माफ कीजिएगा आर जे डी की बात करेंगे तो आर जे डी एक और लेफ्ट एक में। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि आखिर कांग्रेस अगर सात सीटों पर चुनाव लड़ेगी तो कौन कौन प्रत्याशी जो है वो सामने आएंगे। लेकिन अगर रांची की बात करेंगे तो रांची में सुबोधकांत सहाय का जरूर नाम सामने आ रहा था। अब जिस तरीके से एक दबी आवाज में कह सकते हैं कि रामटहल चौधरी का भी नाम जो है वो सामने आ रहा है, तो कह सकते हैं पार्टी हर एंगल से देखने की कोशिश कर रही है कि आखिर किस तरीके से इस बार कांग्रेस जो है अच्छे तरीके से प्रदर्शन करे और लोगों के बीच में जाए। देखिए, अगर सुबोधकांत सहाय की बात करेंगे तो सुबोधकांत सहाय इससे पहले भी चुनाव लड़ सकते लड़े हैं। और ऐसे में ये भी माना जा रहा है कि अगर जो सहमति बनेगी, क्योंकि लगातार जो बैठकों का दौर है वो देखने को मिल रहा है दिल्ली में, और फिर से आपने देखा होगा कि हाल ही के दिनों में सीट शेयरिंग के साथ साथ कई चीजों को लेकर एक बड़ी बैठक जो है वो दिल्ली में रखी गई थी और अब कई लोग रेस में हैं। तो ऐसे में माना जा सकता है कि केंद्रीय नेतृत्व यानी कि आला कमान तमाम चीजों को लेकर गंभीर है और सोचने आ, आ, कह सकते हैं कि आला कमान तमाम चीजों को देखने आ, की कोशिश कर रहा है कि आखिर किस तरीके से और कौन प्रत्याशी को आगे करना है। क्योंकि अगर हम लोग कांग्रेस की बात करेंगे तो आपने देखा होगा आसिया कि हाल ही के दिनों में जिस तरीके से गीता कोड़ा ने बीजेपी का दामन थामा है, एकमात्र वो सांसद थी और ऐसे में कांग्रेस कहीं ना कहीं अब बैकफुट में आ रही है। उनका यही कहना है कि यहाँ पर गीता कोड़ा ने कहीं ना कहीं इंडी गठबंधन का फायदा उठाया है। लेकिन अब सवाल यही उठता है कि आखिर कांग्रेस इन तमाम चीजों को कैसे देखेगी। जो सीटिंग सीट सीट है कांग्रेस की, कांग्रेस उसको छोड़ दी है, यानी कि चाईबासा सीटिंग सीट थी कांग्रेस की, और ऐसे में अब झारखंड मुक्ति मोर्चा वहां से चुनाव लड़ेगा। तो कह सकते हैं कि पहले से ही दावे किए जा रहे थे झारखंड मुक्ति मोर्चा की ओर से, और उस वक्त कई कांग्रेस के नेताओं से हमने बातचीत की थी तो उनका यही कहना था कि चाईबासा सीटिंग सीट है, कांग्रेस नहीं छोड़ेगी। अब देखिए झारखंड मुक्ति मोर्चा वहां पर दावा पेश की है और वहीं से झारखंड मुक्ति मोर्चा चुनाव लड़ेगी, क्योंकि देखिए जो लोकसभा सीट है चाईबासा, वहां पर छह विधानसभा सीट है और पांच में झारखंड मुक्ति मोर्चा जो है उनका दावा है, झारखंड मुक्ति मोर्चा का सीट है। और ऐसे में अगर एक जगन्नाथपुर की बात करेंगे तो वहां पर कांग्रेस का परचम लहराया हुआ है। तो कह सकते हैं कि अगर रांची की बात करेंगे तो कई लोग रेस में हैं। अब आने वाले समय में आला कमान की ओर से क्या कुछ दिशा निर्देश इन तमाम नेताओं को दी जाती है, ये देखने वाली बात होगी।
और करिश्मा, जो तीसरे तीसरा हिडन चेहरा है वो कौन हो सकता है?
अगर राजेश ठाकुर की बात करेंगे, हम्म
दो के नाम पर तो इफबट हो रहा है, लेकिन तीसरा वो कौन हो सकता है? क्या प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर खुद इस रेस में है?
जी देखिए, अभी फिलहाल इसको लेकर कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं हुई है आसिया। अगर हम लोग राजेश ठाकुर से बातचीत करते हैं तो उनका यही कहना होता है कि जिनका नाम यहाँ से गया है उसी पर सहमति जो है वो जताई जाएगी, उसी पर आला कमान जो है वो सहमति देंगे। लेकिन देखिए राजेश ठाकुर का भी नाम जो है वो दबी आवाज में जरूर सामने आ रहा है, लेकिन फिलहाल राजेश ठाकुर इसको लेकर इनकार कर रहे हैं। दूसरी बात, अगर हम लोग सुबोधकांत सहाय की बात करेंगे तो सुबोधकांत सहाय का नाम जो है वो शुरुआत से ही आ रहा था कि रांची लोकसभा सीट से सुबोधकांत सहाय ही चुनाव लड़ेंगे संजय सेठ के ऑपोजिट में। अब देखिए तीसरा नाम जो है वो यही सामने आ रहा है कि राम टहल चौधरी भी इस रेस में है। तो अब आला कमान क्या कुछ डिसाइड करेगा, क्योंकि यही कहा जा रहा है आसिया कि शनिवार से पहले एक संयुक्त बैठक रखी जाएगी, एक संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी जाएगी, या फिर वो दिल्ली में या फिर वो रांची में, और इसी के माध्यम से मीडिया तक अपनी बात जो है वो आला कमान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। देखिए कई स्टेट में जो उम्मीदवारों की घोषणा है वो हो गई है और ऐसे में झारखंड की बात करेंगे तो झारखंड में अभी तक कांग्रेस ने उम्मीदवारों की घोषणा नहीं की है। कांग्रेस ही नहीं बल्कि झारखंड मुक्ति मोर्चा हो, आर जे डी हो या फिर लेफ्ट, अभी तक किसी ने उम्मीदवारों की घोषणा नहीं की है। तो कह सकते हैं कि अभी तक सहमति नहीं बनी है, क्योंकि कई लोग रेस में है और ऐसे में कांग्रेस चाहती है कि हर एक लोगों को देखा जाए, कोई भी लोग नाराज नहीं हो। क्योंकि आपने देखा होगा कि कांग्रेस में हर बार ऐसे देखने को मिलता है कि अपने ही विधायक नाराज हो जाते हैं, अपने ही नेता नाराज हो जाते हैं और ऐसे में कई लोग जो है झारखंड से दिल्ली जाते हैं, आला कमान से मुलाकात करने की कोशिश करते हैं। हाल ही में आपने देखा होगा कि आठ नाराज विधायक अपनी ही मांगों को लेकर दिल्ली गए हुए थे और ऐसे में कांग्रेस ये नहीं चाहेगी आसिया कि अगर इस तरीके की बात सामने आए तो कांग्रेस जो है वो कहीं ना कहीं पीछे हो। अब देखिए, संयुक्त बैठक रखी जाएगी, उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी जाएगी और उसके बाद चीजों को लेकर जिक्र की जाएगी कि आखिर कौन उम्मीदवार आगे होंगे। लेकिन रेस में कई है। रांची लोकसभा सीट की बात करेंगे तो सुबोधकांत सहाय का भी नाम सामने आ रहा है, उसके बाद रामटहल चौधरी का भी नाम सामने आ रहा है। अब धीरे धीरे करके एक एक लोगों का जो है नाम सामने आएगा और देखने वाली बात होगी कि आखिर किस नाम पर सहमति जो है आला कमान यहाँ पर लगाते हैं। जी।
चलिए, शुक्रिया करिश्मा इस तमाम जानकारी के लिए। तो फिलहाल वो कौन चेहरा होगा इसकी जानकारी एक दो दिनों में मिल जाएगी, स्थिति स्पष्ट हो जाएगी, क्योंकि कई नाम हैं जो आगे चल रहे हैं। पिछले प्रदर्शन को भी पार्टी देख रही है, कांग्रेस के खाते में ही रांची सीट जाएगी, इसकी संभावना बहुत ज़्यादा है। और ऐसे में रांची सीट से सुबोधकांत सहाय या रामटहल चौधरी या फिर तीसरा कौन, इस पर मंथन किया जा रहा है। लेकिन जो कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी हैं गुलाम अहमद मीर, उनको सूची भेजी जा चुकी है और उन नामों पर अब केंद्रीय नेतृत्व चर्चा कर रहा है, मंथन कर रहा है और जल्द ही स्थिति स्पष्ट होने का दावा कांग्रेस भी कर रही है। और एक और बड़ी खबर की बात करते हैं जो रांची से मिल रही है। आपको याद होगा जब ईडी की दबिश पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren पर पड़ रही थी तो आनन फानन में एक मामला दर्ज कराया गया था एस टी एस सी कोर्ट में ईडी के अधिकारियों के खिलाफ, और अब उस मामले में संज्ञान लिया गया है। एस टी एस सी एक्ट के तहत ईडी के अधिकारी को हाजिर होने का निर्देश दिया गया है। सहयोगी सौरभ जुड़े हुए इस मामले पर फोन लाइन पर। सौरभ, मुख्यमंत्री जब थे hemant soren, उस वक्त एस टी एस सी कोर्ट में, एस टी एस सी थाने में ये मामला दर्ज कराया गया था कि ईडी के अधिकारी उन्हें परेशान कर रहे हैं, जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसे लेकर अब ईडी के अधिकारियों को तलब किया गया है। क्या पूरी जानकारी है आपके पास?
देखिए, रांची पुलिस के द्वारा जो ईडी के अपर निदेशक कपिल राज और सहायक निदेशक देवव्रत झा सहित और कई अधिकारियों को ये इक्कीस मार्च को ग्यारह बजे हाजिर होने का निर्देश दिया गया है। और ये जो समन जारी किया गया है। सी आर पी सी की धारा इकतालीस ए के तहत समन जारी किया गया है ई डी के अधिकारियों को। इसमें जो hemant soren की गिरफ्तारी से पहले उनके द्वारा जो एस सी एस टी act के तहत जो दर्ज करवाया गया था वो केस ई डी के अधिकारियों के ऊपर नामजद हुई थी, लेकिन इसके बाद ई डी के अधिकारी हाईकोर्ट पहुंचते हैं। हालांकि हाईकोर्ट से उनको राहत मिलती है कि इनके ऊपर किसी प्रकार की पीड़ित कार्रवाई नहीं किया जाएगा, लेकिन अब रांची पुलिस की पुलिस के द्वारा ये समन जारी करके इनको इक्कीस मार्च को बुलाया गया है।
तो राहत की उम्मीद यहां से पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren कर सकते हैं?
जी हाँ,
सौरभ, क्या इस मामले में पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren राहत की उम्मीद कर सकते हैं? जब ई डी के अधिकारी को तलब किया गया है और ये मामला आगे बढ़ता है तो क्या वो अपनी गिरफ्तारी को भी चुनौती दे सकते हैं?
कहीं ना कहीं ये hemant soren के पक्ष में ये एक तरह से एक, एक बताया जा रहा है कि इस, इस तरह की जो ई डी के अधिकारी जब समन जारी हुआ वो पेश होंगे तो उनसे जब पूछताछ होगी तो hemant soren के फेवर में बताया जा रहा है।
चलिए, शुक्रिया सौरभ इस तमाम जानकारी के लिए। तो अब इस मामले में इक्कीस तारीख को ई डी के अधिकारी को तलब किया गया है, उसके बाद देखना है कि पूछताछ के बाद या फिर थाने से किस तरह के आ, मामले सामने आते हैं, क्या पूछताछ होती है और ये मामला आगे कहां तक बढ़ता है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन खबरों के लिए आप जुड़े रहिए न्यूज़ बाइस्कोप के साथ।
पांच राज्य, इकसठ शहर, एक सौ पचास प्रोजेक्ट और एक वास्तु विहार। नई।
नमस्कार, मैं हूं अभिषेक कुमार और आप देख रहे हैं न्यूज बायोस्कोप। और इस वक्त हम लोकसभा चुनाव को लेकर के जो मुद्दे हैं उस पर चर्चा करने के लिए पहुंच गए हैं पटना के गांधी मैदान में। और यहाँ पर कई लोग हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे कि क्या उनका कहना है, क्या सोचते हैं और किस तरह से इस बार इस बार के चुनाव में क्या कुछ महत्वपूर्ण एजेंडा होगा, क्या मुद्दा होगा, इसको लेकर के हम चर्चा करेंगे। और जिस तरह से लगातार पक्ष और विपक्ष आमने सामने है और आ, कई तरह के मुद्दों को लेकर के बातें कही जा रही है और आ, आ, इस बीच नरेंद्र मोदी हैं एक तरफ और एक तरफ राहुल गांधी हैं चेहरे के तौर पर, प्रधानमंत्री के चेहरे के तौर पर। तो आ, हमारे साथ में कई यहाँ पर लोग खड़े हैं, हम उनसे बात करेंगे। क्या लगता है इस बार का चुनावी मुद्दा क्या होगा? आप युवा हैं, स्टूडेंट हैं, पढ़ाई कर रहे हैं,
डेवलपमेंट होगा, फॉरेन पॉलिसी होगा और आर्टिकल तीन सौ सत्तर होगा। आर्टिकल तीन सौ सत्तर होगा, इसके इसके कारण नरेंद्र मोदी लीड लेंगे इस बार भी।
तो डेवलपमेंट का जहाँ।